तो आज का मंडे नाइट रॉ का एपिसोड ख़त्म हो चुका है, लेकिन कभी रॉ में अच्छी चीज़ें होती है तो कभी थोड़ी बहुत बोरिंग भी चीज़ें होती। तो वेल Seth Rollins इंजर्ड है, लेकिन इसके बावजूद भी वो आ चुके हैं मंडे नाइट रॉ पर अपने अंदाज के साथ, और साथ ही में शो के ऊपर होता है undisputed tag team championship contenders के लिए turmoil match and Alexa Bliss का कनेक्शन है Bray Wyatt and Uncle Howdy के साथ, क्योंकि अंकल हाउडी भी आज होते हैं मंडे नाइट रॉ पर एंड बहुत सारी चीज़ें होती है मंडे नाइट रॉ में। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, चैनल को सब्सक्राइब करो ऐसे कमाल के वीडियोस के लिए। तो जो मंडे नाइट रॉ की ओपनिंग है वो होती है अपने Keavin Owens के साथ में। Keavin Owens आते हैं एंड Keavin Owens को जो है welcome करते हैं रॉ में एंड वो कहते हैं कि वो रोमन रेंस से तो टाइटल लेने वाले, लेकिन तभी उनको इंटरप्ट करते हैं जे बी एल और जे बी एल आते हैं जे बी एल के साथ ऑफकोर्स आते हैं अपने हैप्पी कॉर्बिन यानी कि बैरन कॉर्बिन आते हैं। बैरन कॉर्बिन चैलेंज करते हैं Keavin Owens को एक मैच के लिए एंड then हमें यहाँ पर एक जो है ओपनिंग के अंदर इन दोनों का मैच स्टार्ट होते हुए दिखा देता है। एंड Keavin Owens का आज रिएक्शन काफ़ी अच्छा था और पूरी रॉ आज जो है एक मीम रिएक्शन से भरी हुई थी। लेकिन मैच की बात करें तो मैच होता है काफ़ी नॉर्मल सा मैच होता है और मैच के अंदर हमें आखिर में जो अपने Keavin Owens है वो हमें स्टनर मारते हुए दिखाई देते हैं और स्टनर मारकर हमें जो विक्ट्री अर्न करते हुए दिखा देते हैं। Keavin Owens की जीत होती है क्योंकि उनको तो रोमन रेंस जीतना है तो मोमेंटम चाहिए, लेकिन ब्लड लाइन रोमन रेंस की आती है और सैमी ज़ेन नहीं होते आज शो के ऊपर and Usos and Solo Sikoa steel chair से अटैक करते हैं, लेकिन अपने Keavin Owens भी फाइट बैक करते हैं स्टील चेयर से, उनको भी अटैक करते हैं सोलो सिकोआ को, ऊसोस को। इसके बाद जो है एडम पियर्स आते हैं एंड जो ऊसोस वगैरह को भागना पड़ता है और जो एडम पियर्स जो है ऊसोस के लिए टैग टीम टर्मोइल अनाउंस करते हैं एंड सोलो सिकोआ के एक मैच अनाउंस करते हैं एंड ऊपर से जो है बहुत ही फ्रस्ट्रेट है एडम पियर्स। तो ये फिलहाल हमें दिखा देता है ओपनिंग में सेगमेंट, काफ़ी अच्छा सेगमेंट ये बुक किया था। एंड इसके बाद भी और इंटरेस्टिंग सेगमेंट होता है क्योंकि Alexa Bliss आती है शो के ऊपर एंड वो टेबल के ऊपर अनाउंसर टेबल पर होती है एंड वो कहते हैं कि पिछले हफ्ते मैंने जो भी चीज़ें कही मुझे उससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, मैं ईवल फेस हूँ। और यहाँ पर उनका प्ले ग्राउंड वगैरह ग्लिचेस वगैरह बहुत ही होते हैं, पुराना प्ले ग्राउंड। एंड Alexa Bliss कहती है कि मुझे इस चीज़ से अभी कोई भी मतलब नहीं है, मैंने पिछले हफ्ते क्या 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 हुआ बियांका बेलेर के साथ, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल इस चीज़ पर टॉप करना चाहती हूँ एंड मैं जीतना चाहती हूँ रॉ वुमेन चैम्पियनशिप को। एंड फिलहाल जो है Alexa Bliss जो है ईवल एकदम अलग तरीके से ये प्रोमो कट कर रही होती है एंड फेशियल एक्सप्रेशंस भी Alexa Bliss के बहुत ही अलग थे, बहुत ही गुस्सैल आज वो दिखाई दे रही थी। लेकिन तभी गाइस Alexa Bliss को अचानक से इंटरप्शन करती है Uncle Howdy and Uncle Howdy की इंटरप्शन होती है एंड इसी के साथ जो है अंकल हाउडी हमें दिखाई देते हैं और रॉ पर वो आते हैं। तो फिलहाल कुछ गहरा ये कनेक्शन है एंड बहुत ही मतलब ये कंफ्यूजिंग चीज़ है, लेकिन यस ये तो कनेक्शन हो चुका है कि Alexa Bliss and Uncle Howdy and Bray Wyatt का कुछ कनेक्शन है।
एंड ये काफ़ी क्रिप्टिक सेगमेंट था। फिर आती है डैमेज कंट्रोल एंड बेली का मैच होता है शो के ऊपर जो कि फेस करती है मिचिन मिया यम का। और हमें इस वाले मैच के अंदर जो है आखिर में जीत होती हुई दिखाई देती है बेली की, जब जो है रोप्स का मदद लेकर मैच के अंदर विक्ट्री हमें हासिल करते हुए दिखाई देती है। एंड इस मैच के अंदर बेली की हमें विक्ट्री होते हुए दिखाई देती है। इसके बाद आते हैं अपने United States champion Austin Theory. Austin Theory ring के अंदर आते हैं एंड ऑस्टिन थ्योरी बात करते हैं उनके नेक्स्ट चैलेंजर के, लेकिन तभी थीम सॉन्ग प्ले होता है सेथ फ्रिकिन रॉलिंस का। Seth Rollins आते हैं बैसाखी के साथ और एक बैसाखी को लेकर तो रॉलिंस खुद ही नाच रहे हैं। मतलब रॉलिंस भी काफ़ी जो है कमाल के हैं और काफ़ी अच्छा रॉलिंस ने ये जो है आज रिटर्न वगैरह करने के बाद काफ़ी अच्छी सही कि रिटर्न तो क्या ही कह सकते इसे, और काफ़ी अच्छा ये थिंग थी। इसके बाद रिंग में आकर वो कहते हैं कि वो हंड्रेड परसेंट अभी उनका नहीं तो साथ नहीं दे रहा, लेकिन उनका नहीं हंड्रेड परसेंट साथ देगा जब वो रॉयल रंबल जीतेंगे एंड रेसलमेनिया को मेन इवेंट करेंगे। लेकिन रॉलिंस जा रहे होते हैं रिंग को लीव करके, लेकिन तभी थीम सॉन्ग प्ले होता है दी ऑल माइटी बॉबी लैशली का। एंड बॉबी लैशली आ चुके हैं मंडे नाइट रॉ पर वापस। रिंग के अंदर जाते हैं बॉबी लैशली एंड आते साथ लगा देते एक तगड़ा वाला स्पीयर अपने United States champion Austin Theory को। एंड इसके बाद जो है वो माइक लेते हैं एंड वो अपनी एंट्री अनाउंस करते हैं रॉयल रंबल मैच के लिए। तो अपनी एंट्री अनाउंस की लैशली ने, तो बहुत बड़ी चीज़ें हैं। तो let's see हमें क्या थिंग दिखा देती है एंड आज हमें ये चीज़ें दिखा दी। एंड शो के ऊपर हर्ट बिजनेस का भी बैक स्टेज पर यूनाइट एक तरीके से हो ही चुका है। फिर होता है कैंडिस लेरे का मैच जो कि फेस करती है Judgement Day की रिया रिप्ली को एंड बैक स्टेज के सेगमेंट से इन दोनों का मैच ऑफिशियल होता है। एंड का जीत होने वाली होती है कैंडिस लेरे की एंड रिटर्न तो होता है उनका, लेकिन कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। एंड मैच के अंदर रिया रिप्ली की हमें जो है विक्ट्री होती हुई दिखाई देती है काफ़ी डिस्ट्रक्शन मोड के साथ। इसके बाद होता है अपने सोलो सिकोआ का मैच जो कि फेस करते हैं शो ऑफ डॉल्फ जिगलर का। एंड फिलहाल ये मैच एडम पियर्स ने ऑफिशियल किया था। एंड इस मैच के अंदर भी सोलो सिकोआ की जीत होनी थी तो सबको पता है। And bloodline is all dominating Raw and कुछ ऐसे होता है। एंड समोन स्पाइक लगाकर अपने सोलो सिकोआ हमें हराते हुए दिखाई देते हैं the show off Dolph Ziggler को। इसके बाद होता है मिज टीवी का सेगमेंट। मिज आते हैं एंड मिज टीवी पर स्पेशल गेस्ट होती है Judgement Day एंड डोमिनिक का अंदाज़ काफ़ी आज कूल लग रहा था। एंड जिस तरीके से पोजिंग वगैरह कर रहे हैं रिंग के अंदर, खैर वो आते हैं सेटअप पर बैठ जाते हैं जो चेयर्स वगैरह होती है वहाँ पर। एंड इसके बाद जो है बात करते हैं डोमिनिक की एंड डोमिनिक जो है यहाँ पर बात करते हैं और कहते हैं Judgement Day कि वो आज टैग टीम टर्मोइल में जीत कर अनडिस्प्यूटेड टैग टीम टाइटल्स लेने वाली है। लेकिन तभी हमें ये थिंग दिखा देती कि मामला जो है मिस के ऊपर आना पड़ता है और वो जो है सारे खड़े होते हैं एक साथ एंड मिस के ऊपर आने की कोशिश करते हैं, मिस पर अटैक करने की कोशिश करते हैं। लेकिन हमें ये थिंग दिखा देती है कि तभी फिलहाल मिस थोड़ा मामला सेटल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी हमें थीम सॉन्ग प्ले होता हुआ दिखाई देता है उसी का एंड हमें जो है उसी आते हुए दिखा देते हैं। एंड इसी के बाद हमें जो है tag team turmoil match announce match दिखाई देता है। एंड कुल कुल मिलाकर पांच टैग टीम होती है। एंड सबसे पहले ही हमें टैग टीम टर्मोइल में मैच दिखा देता है Judgement Day and Judgement Day and OC का मैच एंड हमें इस मैच के अंदर Judgement Day की विक्ट्री होती हुई दिखाई देती है। एंड इसके बाद आता है हर्ट बिजनेस यानी कि Cedric Alexander and Shelton Benjamin. Cedric Alexander and Shelton Benjamin की भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस होती है, लेकिन वो भी कहाँ टिकने वाले होते हैं Judgement Day के अगेंस्ट। एंड हमें इस मैच के अंदर जो है Judgement Day फिर एक बार जीतते हुए दिखा देती है, एलिमिनेट करते हैं हर्ट बिजनेस को। इसके बाद जो नेक्स्ट टैग टीम आती है वो होती है अपने अल्फ़ा एकेडमी यानी कि ओटिस एंड चैड गेबल। वो आते हैं, उनका काफ़ी अच्छा प्रदर्शन होता है मैच के अंदर, लेकिन मैच के अंदर एक स्पॉट आता है कि अपने जो फिन बैलर है वो इंजर्ड होते हैं पता नहीं। एंड फिलहाल जो है ऑफिशियल्स आते हैं, एडम पियर्स आते हैं एंड फिलहाल जो Judgement Day उनके देखता है एंड जो है वो कम्पीट नहीं कर सकते ऐसा एडम पियर्स कहते हैं। एंड इसके बाद हमें जो है एडम पियर्स इस बात को ऑफिशियल करते हैं कि डोमिनिक जगह लेने वाला है फिन बैलर की। एंड इसके बाद डोमिनिक मिस्टीरियो जो हमें मैच के अंदर कम्पीट करने के लिए दिखाई देते हैं। एंड अल्फ़ा एकेडमी को ऑलरेडी Judgement Day हराता हुआ हमें दिखाई देता है। एंड जो है फिन बैलर चेयर पर बैठ रहे होते हैं अनाउंसर टेबल के। एंड इसके बाद हमें स्ट्रीट प्रॉफिट्स की एंट्री होती हुई दिखाई देती है। एंड मैच के अंदर होता है Judgment Day and Street Profits यानी कि अपने Judgement Day से Damian Priest and Dominik Mysterio and Rhea Ripley and Finn Balor ring side पर होते हैं। और मैच के अंदर हमें जो है काफ़ी अच्छा एक्शन दिखा देता है, लेकिन आखिर में जो है रोल अप करने करते थे अपने डोमिनिक एंड मदद करती है रिया रिप्ली। एंड इसी तरीके से हमें जो जीत होती हुई दिखाई देती है अपने Judgement Day की। And Finn Balor and Rhea Ripley, मतलब रिया रिप्ली की खुशी काफ़ी अलग थी एंड देखकर तो लग रहा था कि वही मैच को जीत चुकी है, लेकिन यस वो मैच को अंदर मैच की जीत करने के लिए उनका बड़ा रोल था। एंड इसके बाद वो विक्ट्री को सेलिब्रेट करते हैं एंड बैक स्टेज जा रहे होते, लेकिन तभी टाइटल स्क्रीन के ऊपर हमें जो है जाते हैं एंट्रेंस रैम की तरफ, तभी उस उसका थीम सॉन्ग प्ले होता है एंड सभी मिलकर एक फेस ऑफ करते हैं। तो काफ़ी अच्छा रॉ था, बीच बीच में थोड़ी बोरिंग चीज़ें भी होती है, लेकिन खैर काफ़ी अच्छा रॉ का एडिशन था। ज़्यादा कुछ आज शो के ऊपर चीज़ें नहीं होती फ्रेंड। फिलहाल आज की वीडियो बस इतनी थी। एंड वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आएगी तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर।